3 जनवरी 2023 मंगलवार का दिन है। मंगलवार का दिन बजरंग बली की कृपा पाने का होता है। बजरंग बली को अगर आप ये चीज़ चढ़ाएंगे तो लाखों मांगोगे, करोड़ों आपको मिलेंगे। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree. हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जो कि आपका अपना ही चैनल है। आपके प्यार और सपोर्ट की बदौलत ये चैनल ग्रो कर रहा है। इसी तरह से अपना आशीर्वाद और सहयोग बनाए रखें, हम आपसे ये रिक्वेस्ट करते हैं। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं और हनुमान जी के उपाय बताना प्रारंभ करते हैं। हनुमान जी आज के ज़माने में, कलयुग में भी उनकी मौजूदगी जग जाहिर है। जब जब भक्तगण उनको पुकारते हैं, वो तीव्रता से उनके सब काम बना देते हैं, संकटों को नष्ट कर देते हैं और उनके जीवन में खुशहाली भर देते हैं। ऐसा हनुमान जी महाराज का प्रताप है। हनुमान जी महाराज को प्रणाम करने से पहले भगवान श्री राम को प्रणाम करना आवश्यक होता है। राम दरबार की जय, भगवान श्री राम की जय हो और हनुमान जी की उसके बाद जय हो, क्योंकि हनुमान जी इसी से प्रसन्न होते हैं। जो व्यक्ति राम को ध्याता है, राम का आशीर्वाद प्राप्त करने का इच्छुक होता है, हनुमान जी उसके संकट फौरन मिटा देते हैं। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जानकारी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करके पुण्य लाभ कमाएं और कमेंट सेक्शन में ओम नमः शिवाय और जय माता दी के साथ में जय श्री राम, जय राम दरबार और जय हनुमान जी अवश्य ही प्रेषित करें। राम जी के साथ में भी जय जी लगाइए और हनुमान जी के बराबर में भी जी लगाइए, तभी आपके काम बनेंगे। तो हनुमान जी की जय हो और श्री राम जी की उनसे पहले जय हो। तो ये संबोधन करते हुए आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं और उपाय बताना प्रारंभ करते हैं। हनुमान जी के बारे में कहा गया है, उनके नाम के अनुसार ही उनकी गति, मति और शक्ति अतुलित है और इस तथ्य को विभिन्न विद्वानों ने अपने ग्रंथों में प्रतिपादित भी किया है। तो ज्ञान में उनका कोई मुकाबला नहीं है और सब सद्गुणों में उनका कोई मुकाबला नहीं है। शक्ति के तो वो सूत्रधार हैं ही, बुद्धि के बहुत ज़्यादा बली हैं और गति भी उनकी तीव्र है। इसीलिए हनुमान जी को अजर अमर माना गया है। हनुमान जी की मौजूदगी वर्तमान में भी सार्थक है और उनकी उनकी मौजूदगी का दर्शन लोग करते हैं। ऐसा कहा जाता है चिरंजीवी होने के कारण साक्षात दर्शन भी देते हैं, भेष बदल के भी दर्शन देते हैं। जहाँ हनुमान जी की हनुमान जी की मौजूदगी आप देखें तो जहाँ जहाँ राम कथा होती है, जहाँ जहाँ सुंदरकांड का पाठ होता है, जहाँ जहाँ रामायण जी का पाठ होता है, जहाँ जहाँ रामचरितमानस का पाठ होता है, वहाँ हनुमान जी एक रहस्यमय स्वरूप धारण करके विद्यमान रहते हैं। लेकिन हनुमान जी ब्राह्मण के स्वरूप में या भक्त के स्वरूप में विभिन्न परिधानों में भी आपको नज़र आ सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो हनुमान जी राम भक्त हैं। जहाँ जहाँ श्री राम जी की कथा होती है वहाँ कोई भी विघ्न बाधा नहीं आती है, क्योंकि वहाँ साक्षात हनुमान जी मौजूद होते हैं। आइए आपको बताते हैं कि हनुमान जी को क्या चढ़ाना है। हनुमान जी को मीठी कोई भी चीज़ आप चढ़ाते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा मिलता है। गुड़ चने का भोग भी नैवेद्य के रूप में आप अर्पित कर सकते हैं, इससे ज़बरदस्त आपको लाभ होता है। बंदरों को गुड़ चने खिलाएं, आपको हनुमान जी की कृपा मिलेगी। मंगलवार भी आपका अच्छा जाएगा। हनुमान जी के को लाल रंग विशेष प्रिय है और उनके पूजन में गुलाब के पुष्प चढ़ाए जाते हैं, तो आप लाल रंग के पुष्प चढ़ाकर उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए पान का बीड़ा चढ़ाते हैं मंगलवार और शनिवार को। आपकी ज़िंदगी में बाहर आने लगती है। लाखों मांगते हैं, करोड़ों रुपए ऑटोमेटिकली आपके जीवन में आने लगते हैं। आप पनवाड़ी के पास जाएं और हनुमान जी का पान आपको बना बनवाना है। पनवाड़ी जानते हैं, पनवाड़ी जी जानते हैं कि हनुमान जी का पान किस तरह से बनाया जाता है। उसमें वो लौंग, इलायची और सुपारी के जोड़े लगाकर पान बनाते हैं, लेकिन उनका अपना तरीका होता है। जिस तरीके से भी वो बनाते हैं, हनुमान जी का पान आप बनवा लीजिए और मंदिर में जाके चढ़ा दीजिए, आपको ज़बरदस्त फ़ायदा होगा और आपके हर काम में आने वाली विघ्न बाधाएं तुरंत गति से मिट जाएंगी। हनुमान जी का पूजन वैसे तो किसी भी समय किया जा सकता है, लेकिन प्रातःकाल और सायंकाल के समय अगर हनुमान जी की पूजा की जाए और रात्रि के द्वितीय प्रहर या तृतीय प्रहर प्रहर से उनकी पूजा प्रारंभ की जाए तो श्रेष्ठ परिणाम आपको प्राप्त होते हैं। हनुमान जी को आप 108 नाम भी आप जपते हैं तो आपको ज़बरदस्त फ़ायदा होता है। हनुमान जी की प्रसन्नता के लिए विभीषण कृत हनुमत स्रोत का आप पाठ करते हैं तो ज़बरदस्त आपको फ़ायदा मिलता है। हनुमान जी के बहुत से मंत्र हैं, उनमें ओम हन पवन नंदनाय स्वाहा, ओम हन हनुमते नमः, हनुमते नमः, ओम हन हनुमते नमः, ओम नमो भगवते आंजनेयाय महाबलाय स्वाहा। इस मंत्र का जाप करने से आपको फ़ायदा मिलता है। हनुमान गायत्री मंत्र भी आपको जपना चाहिए। ओम अंजनी जाय विद्महे, अंजनी जाय एक ही शब्द है, विद्महे वायुपुत्राय धीमहि तन्नो हनुमत प्रचोदयात। तो ये आपको पढ़ने चाहिए हनुमान जी के मंत्र। ओम राम दूताय नमः भी अगर आप पढ़ते हैं तो हनुमान जी बहुत प्रसन्न होते हैं और आपको आशीर्वाद देते हैं और आपके हर काम चुटकियों में संवार देते हैं। हनुमान जी के मंत्र विभिन्न प्रयोजनों के लिए किए जाते हैं। संकटहारी मंत्र आप जपते हैं तो आपको फ़ायदा मिलता है।
आप रोगों की से मुक्ति चाहते हैं तो नासे रोग मिटे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा, ये मंत्र जाप करें, कंटिन्यूशन में आपको लाभ होगा। दीन दयाल बिहरिदु संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी, ये करके हनुमत भगवान की भक्ति करते हैं तो आपके हर संकट मिट जाते हैं। ये संकटहारी मंत्र है। हनुमान चालीसा यानी श्री हनुमान चालीसा के बारे में कहा गया है कि जो शत बार पाठ कर सोई, छूट ही बंदी महासुख होई। सौ बार जो पाठ कर लेता है तो ज़बरदस्त उसको लाभ होता है, इसकी ऐसी महिमा है। तो आपको हनुमान चालीसा भी डेली पढ़ना चाहिए, हनुमत भक्ति आपको करनी चाहिए। हनुमान जी आपके भावों के भूखे हैं, लेकिन शुद्धता का आपको पूरा ध्यान रखना चाहिए और शुद्धता पूर्वक ही आपको हनुमान जी की भक्ति करनी चाहिए। आपको नेगेटिव थॉट मन में नहीं लाने चाहिए, सकारात्मक चिंतन आप करिए। और भगवान राम का स्त्रोत आप डेली सुनिए, राम रक्षा, श्री राम रक्षा स्त्रोत, आपको फ़ायदा रहेगा। और उसके बाद अगर आप हनुमान जी का कोई स्त्रोत सुनते हैं, हनुमान बाहुक का पाठ करते हैं, श्री हनुमान बाहुक का पाठ करते हैं, तब भी आपको फ़ायदा मिलता है। और हनुमान जी के विभिन्न स्रोत हैं विभिन्न प्रयोजन के लिए, उस पर हम वीडियो बना चुके हैं, उनको भी आप देखिए। अगर आपको वो वीडियो नहीं मिल रही है तो हमें रिक्वेस्ट भेजिए, हम हनुमान जी के विभिन्न स्रोतों पर और उनके क्या-क्या फ़ायदे हैं उसको आपको बताएंगे, क्योंकि हमें भी ध्यान नहीं रहता कि हमने कितनी सारी वीडियो हनुमान जी भगवान पे बनाई है, हो सकता है नहीं बनाई हो, तो आप रिक्वेस्ट भेजेंगे तो हम आपको हनुमान जी के हनुमान जी पर वीडियो बनाकर देखें देंगे। आज का वीडियो समाप्त करते हैं। Thank you so much.